फ्रेंड्स, एक aadhar card की इमेज है मेरे पास और ये इमेज थोड़ी सी तिरछी है, तो हम इसको Photoshop में कैसे सीधा करते हैं। मान लीजिए जैसे हमें इसकी अब प्रिंट आउट करना है या इसका दूसरा डुप्लीकेट aadhar card तैयार करना है, तो हम इसको सीधा कैसे करेंगे। हम ज़्यादातर क्या करते हैं, इसकी एक कॉपी तैयार करके कंट्रोल टी से इसको इस तरह से सीधा करते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, Photoshop में एक बहुत ही आसान ट्रिक है इसको सीधा करने के लिए। मैं इसको बैक करता हूँ एक बार। जैसे फ्रेंड्स, कोई भी इमेज आपकी इस तरह की है टेढ़ी मेढ़ी, तो उसको आप बहुत आसानी से फ्रंट पे ला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उसके लिए करना क्या है, यहाँ से हमें क्रॉप टूल सेलेक्ट करना है। हम क्रॉप टूल की सहायता से इसको बिल्कुल सीधा कर सकते हैं, हमें और कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। यहाँ से क्रॉप टूल लेके और सबसे पहले यहाँ आपका जो भी साइज़ होगा उसको हटा देना है, यहाँ क्लियर कर देना इसको। तो ये साइज़ हट चुका है। अब हमें इसको यहाँ पे क्रॉप इस तरह से कर लेना है। आपने ज़्यादातर क्रॉप ही किया होगा फ़ोटो, लेकिन इससे हम और भी बहुत कुछ कर सकते हैं। जैसे ये साइड में हमारा कुछ हिस्सा दिखाई दे रहा है, तो इसको हम बिल्कुल ब्लैक भी यहाँ से इस तरह से कर सकते हैं, या इसको पूरे को इस तरह से हम कर सकते हैं। लेकिन हम इसको ज़्यादातर इसलिए रखते हैं डार्क ताकि हमें अपना सेलेक्ट एरिया नज़र आ सके अच्छे से। तो फ्रेंड्स, ये करने के बाद हमारे पास एक ये पर्सपेक्टिव का ऑप्शन है, हमें इसको टिक करना है। यहाँ पे इसको टिक करेंगे। अब हमें यहाँ से इसका एक कोना पकड़ के, यहाँ से माउस से एक कोना पकड़ के ऊपर यहाँ इस कोने पे लेके आएंगे aadhar card के, और दूसरे नीचे वाले को पकड़ के यहाँ पे इस तरह से लेके आएंगे। और फ्रेंड्स, इसी तरह हमें इस कोने को यहाँ पे इस तरह से सेट करना है aadhar card के पास, और इस कोने को हमें यहाँ पे इस तरह से सेट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये करने के बाद हमें और कुछ नहीं करना है, सीधा कीबोर्ड से इंटर प्रेस करना है। जैसे ही हम इंटर प्रेस करेंगे हमारी इमेज बिल्कुल एकदम फ्रंट पे आ जाएगी। तो फ्रेंड्स, मैं एक बार इंटर करता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इस तरह से हमारी इमेज बिल्कुल सीधी हो जाएगी, बहुत ही परफेक्ट तरीके से और बहुत ही ईजिली। और उसका प्रिंट आउट भी कर सकते हैं और उसका डुप्लीकेट aadhar card या कोई भी डॉक्यूमेंट्स आप तैयार कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.